नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के 12 अधिकारियों को पुलिस वीरता पदक। Ranchi के मोराबादी मैदान में 26 जनवरी के मौके पर राज्यपाल रमेश बैस राज्य के 23 पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों को विभिन्न श्रेणियों में मेडल देंगे। बता दें, राज्य के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा सहित 12 पुलिस पदाधिकारियों कर्मियों को जहां पुलिस वीरता पदक दिया जाएगा, वहीं एक हवलदार को राष्ट्रपति पुलिस पदक मिलेगा। इसके अलावा उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए चार पुलिस अधिकारियों को गृह मंत्री पदक व छह पुलिस कर्मी पदाधिकारी को असाधारण सूचना पदक दिया जाएगा। बता दें, पुलिस वीरता पदक की घोषणा दो साल पहले ही केंद्र से हो गई थी। बुधवार को गणतंत्र दिवस के मौके पर राज्यपाल रमेश बैस के हाथों पदक का वितरण होगा। मौसम विभाग के अनुसार 25 जनवरी से मौसम सामान्य होने लगेगा। वहीं 26 जनवरी से आसमान साफ रहेगा। बावजूद कई इलाकों में कोहरे और धुंध की स्थिति बनी रहेगी। इससे पहले Ranchi समेत पूरे Jharkhand में रविवार को बारिश हुई। बता दें, Ranchi, हजारीबाग, बोकारो, कोडरमा, रामगढ़, गढ़वा, लातेहार, डाल्टनगंज, गुमला, लोहरदगा, जामताड़ा, dumka, जमशेदपुर और चाईबासा में बारिश हुई है। किसानों को धान की सही कीमत दिलाएगी Jharkhand सरकार। मुख्यमंत्री hemant Soren ने सोमवार को राज्य के 10 जिलों में 14 राइस मिलों का शिलान्यास किया। इस मौके पर सीएम ने कहा कि इन मिलों के खुलने के बाद सूबे के किसानों को धान की उचित मूल्य मिल सकेगी। बता दें, इस मौके पर वित्त एवं खाद्य आपूर्ति मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव के साथ कई वरीय अधिकारी मौजूद थे। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य में 50 से 60 लाख मीट्रिक टन धान की उपज होती है, लेकिन मौजूदा 80 राइस मिलों से केवल 15 लाख मीट्रिक टन धान की मिलिंग हो पाती है। बता दें, इन 14 मिलों से हमारे धान खरीद का लक्ष्य पूरा नहीं हो सकेगा। इसके लिए हमें राज्य में 100 राइस मिल लगानी होगी। इस दिशा में सरकार बढ़ रही है। मैट्रिक इंटर परीक्षा को लेकर सचिव से मिलेंगे बोर्ड अध्यक्ष। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो ने गत दिनों ही मैट्रिक व इंटर की परीक्षा जल्द कराए जाने को लेकर संकेत दिए थे। बता दें, अध्यक्ष शिक्षा सचिव से मिलेंगे। कयास लगाए जा रहे हैं कि जैक अध्यक्ष परीक्षाओं की तिथि घोषित किए जाने को लेकर सचिव से आग्रह करेंगे। हालांकि उन्होंने गत दिनों हुई जैक पदाधिकारियों के साथ बैठक में ही एक सप्ताह के अंदर इस दिशा में कदम उठाए जाने की बात कही थी। यह मुलाकात उसी का हिस्सा होगा। Jharkhand में खतियान बने स्थानीय का आधार, मंत्री जगरनाथ महतो। समर्थकों के बीच टाइगर उपनाम से लोकप्रिय Jharkhand के जमीनी मुद्दे और मसलों की जगरनाथ महतो गहरी समझ रखते हैं। बता दें, कोरोना की पहली लहर में सक्रियता के कारण वे इस कदर बीमार हुए कि फेफड़े का प्रत्यारोपण कराना पड़ा।
तबीयत ठीक होने के बाद उनकी सक्रियता पूर्व की भांति है। उन्होंने वर्षों से राज्य में चले आ रहे पारा शिक्षकों के आंदोलन के मद्देनजर उनकी अपेक्षाओं को पूरा करने में कामयाबी हासिल की। बता दें, पृथक Jharkhand आंदोलन से जुड़े रहने के बावजूद से पूर्व में उन्हें कई दफा विकट परिस्थितियों का भी सामना करना पड़ा है। वे राज्य से जुड़े सवालों पर पूरी मजबूती से अपना पक्ष रखते हैं और काम को बेहतर बनाने के लिए सुझाव भी मांगते हैं। बता दें, उनका कहना है कि समेकित प्रयास से ही प्रदेश को विकास के पथ पर आगे बढ़ाया जा सकता है। सीएम Hemant ने बोकारो डीसी को लगाई फटकार। मुख्यमंत्री hemant Soren ने बोकारो के उपायुक्त को कड़ी फटकार लगाई है। बता दें, अपने ट्विटर अकाउंट से मुख्यमंत्री ने डीसी को चेतावनी देते हुए कहा है कि यह स्थिति बर्दाश्त के बाहर है, अविलंब संज्ञान लेते हुए स्थिति में सुधार करे। बता दें, मुख्यमंत्री के इस ट्वीट से ट्वीट Jharkhand के प्रशासनिक महकमे में हड़कंप मचा हुआ है। मामला बोकारो सदर अस्पताल की बदहाली का है। बता दें, मुख्यमंत्री के गुस्से के कारण बोकारो सदर अस्पताल में लापरवाही और बदहाली का आलम यह है कि मरीजों को बिस्तर पर बेडशीट तक नहीं मिलते, डॉक्टर अपनी ड्यूटी पर नहीं रहते। वहीं अस्पताल के अंदर जो जांच घर है उसमें ताला लटका रहता है। इलाज कराने आए मरीजों को बेवजह दौड़ाया जाता है। थ्री लेयर होगी मोराबादी मैदान की सुरक्षा। गणतंत्र दिवस समारोह को लेकर राजधानी Ranchi में सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए जा रहे हैं। बता दें, Ranchi में चप्पे चप्पे पर पुलिस की तैनाती रहेगी। सुरक्षा के मद्देनजर Ranchi में डेढ़ हजार फोर्स की तैनाती की जाएगी। इसमें जैप, सैप, Jharkhand पुलिस, रैफ, Jharkhand जगुआर, Ranchi जिला बल, Jharkhand गृह रक्षा वाहिनी के फोर्स शामिल हैं। बता दें, मोराबादी मैदान स्थित समारोह स्थल और उसके आसपास इलाके में थ्री लेयर की सुरक्षा बनाई जा रही है। Ranchi के एसएसपी सुरेंद्र कुमार झा ने बताया कि समारोह स्थल में एक एक व्यक्ति की जांच करने के बाद ही उसे अंदर जाने दिया जाएगा। कोरोना काल में पढ़ाई के लिए व्हाट्सएप ग्रुप तक तैयार नहीं। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में बच्चों को डिजिटल कंटेंट उपलब्ध कराने के लिए व्हाट्सएप ग्रुप तक तैयार नहीं हो रहा है। बता दें, राज्य के पैंतीस हजार चार सौ इकतालीस स्कूलों में चौदह हजार अठहत्तर स्कूल में ही व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से कंटेंट उपलब्ध कराया जा रहा है। बता दें, अभी भी इक्कीस हजार से ज़्यादा स्कूलों में व्हाट्सएप ग्रुप भी तैयार नहीं हुआ है, जिस वजह से बच्चों को डिजिटल कंटेंट नहीं मिल पा रहा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने सभी स्कूलों को क्लास का व्हाट्सएप ग्रुप तैयार करने का निर्देश दिया है, ताकि हर क्लास व हर विषय की जानकारी बच्चों तक उपलब्ध कराया जा सके। बावजूद इसके अभी तक सतहत्तर तक उन्नीस स्कूलों ने ही व्हाट्सएप ग्रुप तैयार किया है।
राष्ट्रीय मतदाता दिवस पर कार्यक्रम का होगा सीधा प्रसारण। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 25 जनवरी को है। बता दें, Jharkhand में इसे लेकर तैयारियां की जा रही है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस को लेकर राज्य स्तरीय कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। कार्यक्रम का सीधा प्रसारण मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी Jharkhand के यूट्यूब चैनल के माध्यम से किया जाएगा। बता दें, सुबह 11 बजे से कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा। इतना ही नहीं, इसका आयोजन राज्य के सभी जिलों में भी किया जाएगा। इस वर्ष कोरोना को लेकर ऑनलाइन प्रतियोगिताएं होंगी। Jharkhand में सोमवार को कोरोना के 1411 नए केस मिले, जबकि चौंतीस सौ नौ मरीज स्वस्थ हुए। वहीं Jharkhand में सोमवार के आंकड़े के अनुसार कुल एक्टिव केस की संख्या सत्रह हजार चार सौ साठ है। भारत में दो लाख पंद्रह हजार पाँच सौ नवासी नए केस मिले, जबकि दो लाख पैंतीस हजार आठ सौ सैंतालीस मरीज स्वस्थ भी हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या बाईस लाख अट्ठाईस हजार एक सौ चौरानवे है। Jharkhand में 100 राइस मिल लगाने के संकेत। मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य में राइस मिलों की कमी के कारण किसानों को उनकी उपज का पर्याप्त मूल्य नहीं मिल पाता है। राइस मिलों के खुलने से अब उन समस्याओं पर विराम लगेगा। बता दें, 10 जिलों में 14 राइस मिल का शिलान्यास किया गया, परंतु इन 14 राइस मिल से हम लोगों का लक्ष्य पूरा नहीं हो सकेगा। इसके लिए हमें कम से कम राज्य में 100 की संख्या में राइस मिल यूनिट लगानी होगी। बता दें, तभी लक्ष्य को पूरा किया जा सकेगा। इस दिशा में हमारी सरकार धीरे-धीरे आगे बढ़ रही है। हमारा प्रयास है कि जिन जिन प्रक्षेत्र में राइस मिल का शिलान्यास हो रहा है, ये सभी यूनिट जल्द से जल्द बनकर किसानों की सेवा में समर्पित किए जाएं। गणतंत्र दिवस परेड की फुल ड्रेस रिहर्सल, डीसी ने ली मार्च पास्ट की सलामी। Ranchi के मोराबादी मैदान में गणतंत्र दिवस मुख्य समारोह का आयोजन किया जा रहा है। बता दें, कोरोना के संभाव्य प्रसार को देखते हुए सीमित व्यक्तियों की सहभागिता के साथ समारोह मनाया जाना है। इसके मद्देनजर सोमवार को Ranchi के उपायुक्त छवि रंजन एवं वरीय पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र झा की उपस्थिति में फुल ड्रेस रिहर्सल की गई। इस दौरान उपायुक्त ने मार्च पास्ट की सलामी ली और प्रतिनियुक्त अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए। गणतंत्र दिवस परेड में राजपथ पर कदम ताल करेगी खरसावां की ज्योति। 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस पर देश की राजधानी दिल्ली में आयोजित होने वाली परेड में इस बार भी Jharkhand के चार होनहार कदम ताल करते नजर आएंगे। बता दें, इनमें से एक सरायकेला खरसावां जिला अंतर्गत खरसावां प्रखंड के उधड़िया गांव की ज्योति जारिका भी शामिल है। बता दें, ज्योति का चयन एनएसएस कैडेट के रूप में हुआ है। ज्योति जारिका फिलहाल हजारीबाग के विनोबा भावे यूनिवर्सिटी में बीटेक की पढ़ाई कर रही है। केरल जेल में एक महीने से बंद है Jharkhand के इकहत्तर मजदूर, सीएम से छुड़ाने की गुहार। केरल के एर्नाकुलम में दो पक्षों के बीच झगड़े के दौरान हुई हिंसा के मामले में पिछले एक महीने से Jharkhand के इकहत्तर मजदूर जेल में बंद हैं। बता दें, इस मामले में वहां की पुलिस ने जिन एक सौ चौहत्तर लोगों पर प्राथमिकी दर्ज की थी और एक सौ तिरसठ लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेजा था, उसमें Jharkhand के इकहत्तर मजदूर भी शामिल हैं। इनमें से अकेले 50 मजदूर साहेबगंज जिले के हैं। वहीं dumka गोड्डा के पाँच पाँच मजदूर के अलावा सिंहभूम इलाके के छः और Ranchi के दो तथा पाकुड़ चाईबासा के एक एक मजदूरों को आरोपी बनाया गया है। बता दें, इन सभी के खिलाफ एर्नाकुलम ग्रामीण जिले के कुनाथुनो पुलिस थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। चार करोड़ की लागत से बनेगा पुल, मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने किया भूमि पूजन। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर सोमवार को विभिन्न कार्यक्रमों में शरीक हुए। बता दें, इस दौरान उन्होंने जहां फरठिया व खजूरी के बीच स्थित दानरो नदी पर पुल निर्माण को लेकर भूमि पूजन किया, वहीं मंत्री ने शहीद नीलांबर पीताम्बर पार्क के समीप जननायक कर्पूरी ठाकुर की प्रतिमा स्थापना के लिए भी भूमि पूजन किया। बता दें, मंत्री ने पूर्व में उक्त स्थल पर जननायक की प्रतिमा लगाने की घोषणा की थी। उन्होंने भूमि पूजन किया। इस दौरान विभिन्न स्थानों पर मंत्री का स्वागत भी किया गया। गुमला में बढ़ी मतदाताओं की संख्या। गुमला जिले में चलाए गए मतदाता जागरूकता अभियान का असर पड़ा है। बता दें, जिला प्रशासन द्वारा नियमित रूप से दीवार लेखन, नुक्कड़ नाटक और अन्य माध्यम से स्कूलों कॉलेजों में जाकर लोगों को जागरूक किया गया। इसका परिणाम यह है कि मतदाताओं की संख्या में इजाफा हुआ है। बता दें, जागरूकता के कारण युवाओं ने स्वयं भी आयोग के वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कराया है। लातेहार में अवैध बूचड़खाना। लातेहार जिले के महुआटांड़ थाना क्षेत्र के ग्राम अम्बाटोली में अवैध बूचड़खाने में प्रतिबंधित मांस बेचने की सूचना पर महुआटांड़ थाना पुलिस मौके पर पहुंची। मौके पर मांस बेचते जुबेर अंसारी पिता जमाल अंसारी को गिरफ्तार कर लिया गया है। वहीं पुलिस टीम ने आरोपित एक नाबालिग को भी पूछताछ के लिए थाना ले गई है। बता दें, सभी लोगों पर पशु क्रूरता अधिनियम के तहत आगे की कार्रवाई की जा रही है। धनबाद में स्कूल बंद कराने पहुंची टीम को बच्चों और अभिभावकों ने बनाया बंधक। धनबाद के दुहाटांड इलाके में चलने वाले किड्स पैराडाइज पब्लिक स्कूल को खोलकर यहां बच्चों को पढ़ाया जा रहा था। जिला प्रशासन को इसकी सूचना मिलने पर एक टीम जांच के लिए स्कूल पहुंची, लेकिन स्कूल में पढ़ रहे बच्चों ने टीम का विरोध करना शुरू कर दिया। बता दें, हंगामा सुन आसपास के अभिभावक भी पहुंच गए। बच्चों और अभिभावकों ने मिलकर जांच टीम के सदस्यों को ही बंधक बना लिया। जिला प्रशासन को सूचना मिली थी कि दुहाटांड़ के किड्स पैराडाइज स्कूल को चोरी चुपके खोलकर वहां के बच्चों को पढ़ाया जा रहा है। अलग कोल्हान देश मामले में सत्रह आरोपी गए जेल। पश्चिमी सिंहभूम जिला अंतर्गत चाईबासा के मुफस्सिल थाना के पुलिस पर जानलेवा हमला करने मामले में पुलिस ने जहां सत्रह लोगों को गिरफ्तार कर सोमवार को जेल भेज दिया है, वहीं सुबह में जिला पुलिस के सैकड़ों जवानों ने शहर एवं कुर्सी गांव में फ्लैग मार्च भी किया। बता दें, फ्लैग मार्च के दौरान तांबो चौक के पास एक घर से दो युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ की गई। पूछताछ के बाद दोनों को गिरफ्तार भी कर लिया गया।
Ranchi की सविता को राष्ट्रीय बाल पुरस्कार। राष्ट्रीय बाल पुरस्कार विजेताओं से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संवाद किया। कार्यक्रम में Ranchi जिला के सोनाहातू प्रखंड की सविता कुमारी भी अपने माता पिता, जिला समाज कल्याण पदाधिकारी और सीडीपीओ के साथ मौजूद थी। बता दें, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पीएमआरबीपी पुरस्कार विजेताओं को डिजिटल प्रमाण पत्र प्रदान किए। मोदी ने इस दौरान बच्चों से कहा कि पुरस्कारों के साथ उन्हें ज़िम्मेदारी भी मिली। अब हर किसी की आपसे अपेक्षा भी बढ़ गई है। उन्होंने कहा कि कुछ भी हो, दबाव नहीं लेना है, इन सबसे प्रेरणा लेनी है। धन्यवाद।